हेलो दोस्तों, मैं हूं कीर्ति और आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का डिलीशियस हलवा जो कि सबको पसंद आती है, बहुत कम टाइम में और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। तो कैसे बनाएंगे उसके लिए आपको मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहना है। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। प्रेशर कुकर को हम मीडियम लो फ्लेम पे चढ़ाएंगे। ऐड करेंगे हम इसमें देसी घी एक तिहाई कप और घी को हम मेल्ट कर लेंगे। ऐड करेंगे हम इसमें एक के जी धुला हुआ ग्रेट करके कट किया हुआ गाजर। तो ऐसे मैंने एक गाजर को फोर पीसेस में डिवाइड कर लिया है और हम ऐड कर देंगे गाजर को भी। गाजर को हमें चलाते हुए पकाना है दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट पकाने के बाद ये हल्का हल्का पानी छोड़ने लगेगा। गैस का फ्लेम हम मीडियम पे रखेंगे इसको पकाते टाइम। तो ये हल्का हल्का पानी छोड़ने लगा है। अब हम इसको लिड से कवर कर देंगे प्रेशर कुकर को। हमें यहाँ पे दो विसल आने तक का वेट करना है। हम गाजर को ग्रेट नहीं कर रहे हैं, बिना ग्रेट किए हुए हम बनाएंगे टेस्टी हलवा। तो देखिए दो विसल लग गया है। गैस को बंद कर देंगे। जब विसल निकल जाए, प्रेशर निकल जाए प्रेशर कुकर का, तब हम इसको ओपन करेंगे और वापस से हम गैस को ऑन कर देंगे। हमें यहाँ पे गाजर के पानी को सुखाना है, तो मैश का यूज़ करते हुए हम मैश कर लेंगे गाजर को और सारे पानी को हम सुखा देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम हाई पे ही रखेंगे। तो इसको हम चलाते हुए सारे पानी को सुखाएंगे। जब पानी सूख जाए गाजर का, तब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप फ्रेश मिल्क। मिल्क को भी हमें सुखा देना है, ड्राई कर देना है। गाजर को पूरा ड्राई कर देंगे चलाते हुए। गैस का फ्लेम वैसे ही हम हाई पे रखे रहेंगे और हाई पे करते हुए चलाते हुए हम सारे दूध को सुखा देंगे, ड्राई कर देंगे। सूखने के बाद हम ऐड करेंगे इसमें दो सौ ग्राम खोआ, आधा कप डालेंगे इसमें कंडेंस मिल्क। ये बहुत ही टेस्टी हलवा तैयार होने जा रहा है। अगर आपका गाजर का हलवा फेवरेट है तो कमेंट करके कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए। केसर का दूध डालेंगे, इससे गाजर के हलवे का जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आएगा। डालेंगे इसमें चीनी आधा कप। चीनी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्राउन शुगर का यूज़ किया है, आप वाइट शुगर पे का भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हम हाई फ्लेम पे करके गाजर को अच्छे से पकाएंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। मैंने पिस्ता, काजू और किशमिश का यूज़ किया है। एक मिनट के लिए और इसको चलाते हुए पकाएंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा कार्डमम पाउडर।
अब ये जिसको हम चलाकर गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। हमारा टेस्टी गाजर का हलवा अब एकदम बनकर रेडी है। गर्मा गर्म सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी और कम मेहनत के साथ ये गाजर का हलवा तैयार हुआ है। तो वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फीडबैक ज़रूर दीजिए कमेंट करके अगर आपको मेरी रेसिपीज़, मेरी वीडियोज़ अच्छी लग रही है। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और नीचे बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा ताकि मेरी सारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। है बहुत ही आसान है, बहुत आसान तरीके से बना है बिना मेहनत का। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, काफ़ी डिलीशियस है। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में ऐसे ही tasty, easy and delicious recipe के साथ।